Hello everyone, welcome to eLearnam। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे one month preparation for PhD entrance test for DU, JNU, BHU and BBAU। तो as you have already know, NTA ने लास्ट मंथ में एक नोटिफिकेशन निकाला था जहां पर वो CUET के थ्रू PhD प्रोग्राम के रिगार्डिंग एक एंट्रेंस टेस्ट को कंडक्ट कर रहा है, जहां पर इंडिया की top 4 university Delhi university, Jawaharlal Nehru university, Banaras Hindu university and Baba Saheb Bhimrao Ambedkar university participate कर रहे हैं। फॉर्म फिल करने की जो लास्ट डेट है वो एट ऑफ सितंबर है, meaning 8 days are remain. यदि आपने अभी तक अपना फॉर्म फिल नहीं करा हुआ है तो फटाफट जाके सबसे पहले फॉर्म को फिल कर लीजिए, क्योंकि ये जो एग्जामिनेशन है one of the best examination है जहाँ पर आप इंडिया की टॉप 4 यूनिवर्सिटी को एक साथ एक्सेस कर सकते हैं। एंड रही बात प्रिपरेशन की, तो उसके लिए आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि आपको क्या-क्या पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है and how to apply your knowledge on question. In this video we will cover exam scheme, marking scheme, age limit, step wise preparation and strategy. So firstly you should have the basic information about the structure of question paper. Your question paper will be divided into two parts. First section जो रहेगा वो रिसर्च मेथोडोलॉजी का रहेगा एंड सेकंड सेक्शन आपका सब्जेक्टिव सेक्शन रहेगा। हर एक सेक्शन में आपके 50 क्वेश्चंस रहेंगे, तो इस तरीके से आपके जो टोटल क्वेश्चन होंगे वो 100 MCQ पूछे जाएंगे और जो आपका क्वेश्चन पेपर रहेगा वो केवल इंग्लिश मीडियम में रहेगा और आपके जो क्वेश्चंस हैं वो सारे कंपलसरी रहेंगे, मीनिंग आपको चूज करने के लिए नहीं रहेगा। आपके 100 क्वेश्चंस हैं और 100 के 100 ही आपको अटेम्प्ट करने हैं और एग्जाम का जो ड्यूरेशन है वो 3 आवर्स का रहेगा। Now coming on the exam marking scheme, यदि आप एग्जाम मार्किंग स्कीम की बात करें तो आपका जो हर एक क्वेश्चन रहेगा वो 4 मार्क्स का होगा और यदि आप सही आंसर्स देते हैं तो आपको वहीं 4 मार्क्स मिलेंगे और इनकरेक्ट आंसर्स पे वन बाई फोर की माइनस मार्किंग होने के कारण आपका जो 1 मार्क्स है वो डिडक्ट कर लिया जाएगा। और बहुत से क्वेश्चंस ऐसे रहेंगे जो अनआंसर्स रहेंगे, अनअटेम्प्ट क्वेश्चंस रहेंगे, उनमें ना ही आपको मार्क्स मिलेंगे और ना ही आपके मार्क्स नेगेटिव मार्किंग में होंगे। Now coming on the age limit, तो NTA has no any age limit for the candidate appearing in this PhD examination, meaning आपको फॉर्म भरने के लिए, एग्जाम देने के लिए NTA ने कोई भी एज लिमिटेशन नहीं रखी है। आप किसी भी एज ग्रुप के हैं, so you have to be eligible for this examination. लेकिन वहीं पर यदि आप यूनिवर्सिटी की बात करें, जैसे DU की बात करें, JNU, BHU and BBAU, तो इन यूनिवर्सिटी का अपना एक स्पेसिफिक एज एरिया हो सकता है। तो ये सब बात की बात है। सबसे पहले हमें क्या करना है, फॉर्म फिल करना है, प्रिपरेशन करनी है और एग्जाम देना है, क्योंकि एग्जाम देने के लिए किसी भी तरीके का कोई जो एज है वो डिफाइन नहीं किया गया है।
In this slide I have mentioned a test paper code and uh, the name of courses. तो यहाँ पर हम बायोलॉजिकल साइंसेस सब्जेक्ट की बात कर रहे हैं। तो बायोलॉजिकल साइंसेस में डिफरेंट टाइप की ब्रांचेस होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल मैंने 15 ब्रांचेस हैं या 15 सब्जेक्ट हैं जहाँ से आप अपनी पीएचडी कर सकते हैं। यदि आपको अपनी पीएचडी biochemistry से करनी है तो आपका जो टेस्ट पेपर कोड होगा वो S C P S zero one होगा। यदि आपको अपनी पीएचडी बायोमेडिकल रिसर्च से करनी है तो entrance exam जो देंगे उसमें test paper code S C P S zero three होगा and S C P S zero four biophysics के लिए, S C P S zero five biotechnology के लिए। तो ये बस आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए है कि जिस भी एग्जामिनेशन को अगर आप देंगे तो आपका सब्जेक्ट क्या कोड क्या होगा। Now coming on the important discussion, so, uh, as I have already mentioned, your question paper will be divided into two parts. First जो आपका पार्ट होगा वो रिसर्च मेथोडोलॉजी होगा एंड सेकंड जो आपका होगा वो सब्जेक्टिव होगा। तो यदि अभी तक आपने अपनी रिसर्च मेथोडोलॉजी की प्रिपरेशन नहीं करी है और आप सोच रहे हैं कि आपको प्रिपरेशन करनी भी नहीं है, तो ये गलती बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि आपका जो क्वेश्चन पेपर रहेगा उसमें 50% वेटेज जो है रिसर्च मेथोडोलॉजी का रहेगा एंड 50% वेटेज जो है वो रहना है सब्जेक्टिव एरिया का। तो रिसर्च मेथोडोलॉजी पढ़ना बहुत ज़रूरी है, first thing. And second thing is that हर एक जो एग्जामिनेशन है वो हमेशा स्मार्ट अप्रोच को फॉलो करता है। इसका मतलब ये है कि आपके syllabus में कितनी भी यूनिट्स हों, लेकिन बहुत से टॉपिक्स ऐसे होंगे जो इंपॉर्टेंट टॉपिक होंगे एंड उनसे फ्रिक्वेंटली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने क्या किया है, इन सारी यूनिवर्सिटी के क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस करा, उसके बाद कुछ टॉपिक्स आइसोलेट करे हैं और ये जो सारे टॉपिक्स हैं ये इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम टॉपिक के बारे में जान लेते हैं। आपको पढ़ना क्या है, जैसे social science research versus natural science research, interdisciplinary research, variable in research, type of research, questionnaire and interview, survey research, content analysis, case study, managing and review of literature, research proposal, primary and secondary sources and research ethics. तो ये टोटल कितने आपके 12, अ, टॉपिक बन जाते हैं। अब इस वीडियो में हम किसकी बात कर रहे हैं कि हमें वन मंथ में प्रिपरेशन करनी है। अब हम वन मंथ में कैसे प्रिपरेशन करेंगे? वन मंथ में हमारे टोटल कितने 30 डेज होते हैं। अब हम करेंगे क्या कि सिंपली इनको डिवाइड करेंगे। आपके जो 15 डेज होंगे वो आपके रहेंगे रिसर्च मेथोडोलॉजी के लिए, ठीक है। तो उन 15 डेज में आपको करना क्या है, ये जो 12 टॉपिक है, यदि आप हर एक डे में खाली दो टॉपिक्स पढ़ते हैं, आप चाहें तो 4 टॉपिक्स भी ले सकते हैं, 5 भी ले सकते हैं, लेकिन एटलीस्ट 2 टॉपिक तो कोई भी पढ़ सकता है। तो जैसे आप हर एक डेज में 2 टॉपिक्स को पढ़ रहे हैं तो टोटल 6 डेज में जो है आप अपने सारे टॉपिक्स पढ़ लेंगे। अब आपको पढ़ना कहाँ है, आपको पढ़ना यूट्यूब से। आप सिंपली सर्च करिए सोशल साइंस रिसर्च के ऊपर, तो ढेर सारे आपके पास लेक्चर आ जाएंगे। एक चीज़, दूसरी चीज़ ये है कि आपको शॉर्ट शॉर्ट वीडियोस नहीं देखनी। स्टूडेंट क्या करते हैं कि 5-10 मिनट की वीडियोस देख ली, हो गया, बिल्कुल भी नहीं ऐसा करना है।
लॉन्ग लेक्चर को पढ़ना है, जितना आप डिटेल में पढ़ोगे उतने अच्छे से अपने क्वेश्चन पेपर को अटेम्प्ट कर पाओगे। तो आपको करना क्या है, लॉन्ग जितने भी लेक्चर या डिटेल जो लेक्चर आपको मिले, जैसे सोशल साइंस रिसर्च पे, नेचुरल साइंस रिसर्च पे, इंटरडिसिप्लिनरी, तो ऐसे आपको सर्च करके सारे टॉपिक्स को ख़त्म कर देना है। यदि आप एक दिन में दो टॉपिक पढ़ रहे हैं तो आपके टोटल सिक्स डेज में सारे टॉपिक्स निपट गए। अब होता क्या है बेटा, ये जो रिसर्च मेथोडोलॉजी है ना, ये बहुत सिंपल सी है, ऐसा नहीं है कि इसमें बहुत कंसेप्ट है या कंसेप्चुअल है या बहुत ट्रिकी है। आप एक बार इसको पढ़ोगे और एक के एक बार में आपको सारी चीज़ समझ में आ जाएंगी। तो सबसे पहले आपने थियोरेटिकली पढ़ लिया, उसके बाद आपको टू डेज करना है revised, because revision and recalling must be there. जब तक आप उसको रिवाइज नहीं करेंगे, जब तक आप उसको रिकॉल नहीं करेंगे, तो आपको कुछ भी नहीं याद रहेगा। तो आपको पहले छः दिन में इनको अच्छे से पढ़ लेना है और बाद के टू डेज आप क्या करोगे, इनको रिवाइज करोगे और रिकॉल करोगे। तो आपके सिक्स एंड टू डेज होगा एट डेज, और बाकी का आपका जो सिक्स टू सेवन डेज है उस टाइम आपको इन सब का क्या करना है, एमसीक्यू प्रैक्टिस करना है, ठीक है। तो एमसीक्यू प्रैक्टिस आप कहाँ से करेंगे, एमसीक्यू प्रैक्टिस करेंगे आप सिंपली नेट पे सर्च करिए कि MCQ question on social science research, MCQ question on natural science research, तो आपके पास 500 प्लस एमसीक्यू सामने आ जाएंगे। तो वो सारे एमसीक्यू आपको पढ़ लेने हैं। तो आप क्या करेंगे कि हर एक डेज में टू टॉपिक्स को लेंगे और उन टॉपिक्स के एमसीक्यू सॉल्व कर लेंगे। तो इस तरीके से आप देखेंगे कि आफ्टर फिफ्टीन डेज ये जो टॉपिक है, ये जो ट्वेल्व टॉपिक हैं आपकी फिंगर टिप पे होंगे। इनसे कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप इजीली सॉल्व कर लेंगे। क्यों? क्योंकि आपने इनको थियोरेटिकली भी पढ़ लिया है, रिवाइज्ड भी कर लिया है और आपने अब इनके एमसीक्यू पे भी प्रैक्टिस कर ली है। तो समझ में आया कि टोटल फिफ्टीन डेज में आपको कैसे प्रिपेयर करना है। देखो, कोई भी एग्जामिनेशन हो जहाँ पे रिसर्च मेथोडोलॉजी पूछी जाती है, स्पेशली यदि आप रिसर्च से रिलेटेड कोई भी एग्जामिनेशन देंगे पीएचडी का, तो उसमें रिसर्च मेथोडोलॉजी आती है, तो आपके लिए फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज हमेशा सफिशिएंट होती है इसकी प्रिपरेशन के लिए। तो इसमें ऐसा नहीं है कि बहुत टाइम वेस्ट करना है या बहुत टाइम देना है, आपको सिंपली इतने ही डेज जो मैं आपको बता रही हूँ फिफ्टीन डेज में। और ये जो ट्वेल्व टॉपिक है ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मीनिंग ये है कि आप किसी भी यूनिवर्सिटी का क्वेश्चन पेपर उठा के देख लीजिए, जो आपके एट्टी परसेंट क्वेश्चन है वो इन्हीं टॉपिक से आए हैं। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले इनको थियोरेटिकली पढ़ना है, फिर इनको दो टू डेज आप अच्छे से रिवाइज करेंगे और बाकी का जो सिक्स से सिक्स से सेवन डेज रहेगा उसमें आप एमसीक्यू प्रैक्टिस कर लेंगे। ठीक, तो फिफ्टीन डेज में आपने अपनी रिसर्च मेथडोलॉजी के टॉपिक को बहुत अच्छे से पढ़ लिया। अब होगा क्या कि नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं सब्जेक्टिव एरिया की। तो अब फिफ्टीन डेज तो हमारे रिसर्च मेथडोलॉजी में चले गए, अब बाकी के जो फिफ्टीन डेज रहेंगे वो आपको क्या करना है, अपने सब्जेक्ट पे देना है। अब सब्जेक्ट को कैसे फिफ्टीन डेज में हम Target करेंगे, तो होगा क्या कि आपका पहले ही डिसाइड होगा, एक माइंड सेट तो बना रहता है कि आपको किस सब्जेक्ट से पीएचडी करनी है। क्यों? क्योंकि आपने एमएससी करी है उस सब्जेक्ट से। तो जैसे आपको जूलॉजी से पीएचडी करनी है, लाइफ साइंस से करनी है, बॉटनी से करनी है, biochemistry से करनी है, ठीक।
तो आप करोगे क्या, यहाँ पर जो मैंने यूनिट्स मेंशन करी, जैसे मैंने Lifescience में सेवन यूनिट्स मेंशन करी, तो ये इंपॉर्टेंट यूनिट है। इनमें ऐसा है कि ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यूनिट है। यदि आप D U, J N U, B H U and B B U का पेपर उठा के देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि इन्हीं यूनिट से मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस पूछे गए हैं। जैसे जूलॉजी में आप देखोगे तो फोर्टीन यूनिट्स हैं, बॉटनी में ट्वेल्व यूनिट्स हैं, biochemistry में आपकी अगेन फोर्टीन यूनिट्स हैं। तो स्टार्टिंग के जो सिक्स डेज रहेंगे, जो जो आपने अपनी एमएससी में पढ़ा है, जो जो आपने अपने पोस्ट ग्रेजुएशन में पढ़ा है, उन सारी चीज़ों को आपको रिवाइज्ड कर लेना है। पोस्ट ग्रेजुएशन में होता क्या है, बहुत से टॉपिक ऐसे होते हैं जिन पे हमारी कमांड होती है और बहुत से टॉपिक ऐसे होते हैं जो वीक टॉपिक होते हैं। तो वीक टॉपिक को भी साइड में रख लो, जो आपके स्ट्रॉन्ग टॉपिक हैं, जो आप पे बहुत अच्छे से आते हैं और इन यूनिट्स के वो टॉपिक हैं। तो आपको करना क्या है, सिंपली उनको बहुत अच्छे से पढ़ लेना है, रिवाइज्ड कर लेना है एंड रिकॉल कर लेना है। जैसे ही आपका रिवीजन हो जाएगा उसके बाद आपको एमसीक्यू की प्रैक्टिस कर लेनी है इन्हीं टॉपिक पे। तो जैसे आप यदि Lifescience की बात करें तो पहली यूनिट क्या होगी, यदि आप Lifescience में अपना एग्जामिनेशन देंगे तो टेक्निक्स। अब टेक्निक्स में हो सकता है आपने कुछ ही टेक्निक्स पढ़ी हो, तो जो जो आपने टेक्निक्स पढ़ी हैं उनको बहुत अच्छे से रिवाइज्ड कर लो और एमसीक्यू की प्रैक्टिस कर लो। बहुत एक्स्ट्रा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सब्जेक्ट का जो syllabus है वो बहुत वास्ट होता है, ठीक है। तो अगर आप सोचें कि आप फिफ्टीन डेज में कवर कर लेंगे तो थोड़ा सा मुश्किल है। आपको करना क्या है कि जो जो आप पे आता है उनको अच्छे से रिवाइज्ड कर लेना है। तो Lifescience की यदि बात करें तो Lifescience में बेसिकली आपको टेक्निक्स पढ़ना रहेगा, biochemistry आएगी लेकिन ये पढ़नी है क्रोमेटिन के कॉन्टेक्स्ट में, biotechnology, microbiology, molecular genetics, plant science and animal science. तो ये आपके बेसिकली यदि आप Lifescience में अपनी पीएचडी के लिए एग्जामिनेशन देंगे। जूलॉजी में आप cell biology, biochemistry, molecular biology, ecology, evolution, मतलब जूलॉजी में आपको ऑलमोस्ट फोर्टीन की फोर्टीन यूनिट्स प्रिपेयर करनी है। तो आप करेंगे क्या, अगेन जो जो टॉपिक आप पे अच्छे से आ रहे हैं आप उनको रिवाइज करेंगे सिक्स डेज में, और जो आपके नेक्स्ट सिक्स से सेवन डेज रहेंगे उसमें आप क्या करेंगे, इनके एमसीक्यू प्रैक्टिस करेंगे। अब एमसीक्यू आप बहुत बेसिक प्रैक्टिस करिए, बहुत ज़्यादा इसको डेप्थ में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप किसी भी entrance एग्जामिनेशन को देख लो बहुत बेसिक क्वेश्चंस आते हैं, ठीक। तो आपको क्या करना है कि सिंपली नेट के भी एमसीक्यू प्रैक्टिस कर लोगे तो सफिशियंट है। इस तरीके से बायोडाइवर्सिटी भी, इम्यूनोलॉजी, तो आप देख लीजिए टोटल फोर्टीन इसमें है। बॉटनी में देखोगे तो ट्वेल्व इसमें रहेंगी एंड biochemistry में देखोगे तो फोर्टीन यूनिट्स हैं। वैसे ही ये बायोइन्फॉर्मेटिक्स के लिए कुछ इंपॉर्टेंट यूनिट्स हैं। बायोटेक्नोलॉजी से यदि एग्जाम दोगे, माइक्रोबायोलॉजी से दोगे या एनवायरमेंटल स्टडी से दोगे, तो बेसिकली इस तरीके से ये जो यूनिट्स हैं। तो आपको करना क्या है, स्टार्टिंग के सिक्स डेज आपको इनको अच्छे से प्रैक्टिस कर लेनी है। यहाँ पर मैंने इंपॉर्टेंट यूनिट मेंशन कर दी है, इसके अलावा आपको कोई दूसरी यूनिट ना पढ़नी है ना फॉलो करनी है, आपको बस इतना ही पढ़ना है। एंड ऑनेस्टली गाइस आप खुद देखेंगे कि आफ्टर वन मंथ आपकी जो प्रिपरेशन है उसमें बहुत इंप्रूवमेंट हुआ होगा, क्योंकि आपने रिसर्च मेथोडोलॉजी भी कवर कर ली और आपका सब्जेक्टिव भी जो जितना भी आपने पढ़ा हुआ है वो सारा भी आपका प्रिपेयर्ड है। तो इसी तरीके से जो है आपको प्रिपरेशन करनी है।
यदि ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। यदि इसके अलावा आपके पास कोई क्वेरी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। And thank you so much, thank you for listening.